आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम मनोज पांडे और आप देख रहे हैं EV Hindi. तो दर्शकों, आईपीएल का माहौल है और यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे पीछे राजस्थान रॉयल का एक यहाँ पर स्पेस बनाया गया है, जहाँ पर वन मोटो ने एक ऑफिशियल जो कि पार्टनर्स है राजस्थान रॉयल के, उन्होंने एक डेडिकेटेड स्कूटर यहाँ पर प्रेजेंट किया है जिसका नाम है कॉम्यूटा। तो चलिए इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को रिव्यू करते हैं। सामने की तरफ से अगर आप स्कूटर को देखेंगे तो यहाँ पर राउंड LED headlight दी गई है। वन मोटो ने ज़्यादातर जो अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर उनको रेट्रो डिज़ाइन में ही बनाया गया है, ज़्यादातर ओल्ड स्टाइलिश लुक के इनके इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो वर्टिकल इंडिकेटर्स दिए गए हैं और इस तरह का यहाँ पर मडगार्ड दिया गया है जो कि फाइबर का है। फाइबर बॉडी का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है वन मोटो के इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में। इसी के साथ अगर हम नीचे टायर्स पर देखेंगे,
इस स्कूटर के फ्रंट और रेयर दोनों ही टायर्स का साइज़ 3.50 और 10 इंच है और इस स्कूटर का नेट वेट 102 किलोग्राम है और इसकी लोड कैपेसिटी 150 किलोग्राम है।
यहाँ पर अगर आप वन मोटो को देखेंगे तो ये रही इसकी डिजिटल डिस्प्ले। यहाँ पर एक डिजिटल डिस्प्ले दी गई है और यहाँ पर high beam low beam button, इसी के साथ यहाँ पर इंडिकेटर्स के लिए बटन दिया गया है, यहाँ पर हॉर्न और यहाँ पर आपका USB port दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो USB port दिया गया है और इसी के साथ यहाँ पर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीन मोड्स के बटन यहाँ पर दिए गए हैं। तो दोस्तों, अगर आप यहाँ पर इसका फ्लोर बोर्ड देखेंगे तो यहाँ पे फ्लैट फ्लोर बोर्ड दिया गया है, लेकिन बीच में इस तरह का एक डिवाइडेंट है, तो उस वजह से आपको थोड़ा सामान रखने में इसमें दिक्कत हो सकती है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर USB charging port दिया गया है।
इस स्कूटर में 2 किलोवाट की ब्रशलेस DC motor लगाई गई है जो आपको 55 किलोमीटर की टॉप स्पीड देगी, ऐसा कंपनी की साइट पर लिखा है। लेकिन कंपनी के शोरूम में टॉप स्पीड 75 किलोमीटर पर आवर लिखा है। तो टॉप स्पीड को लेकर यहाँ कुछ कंफ्यूजन नज़र आती है। इसी के साथ इस स्कूटर के फ्रंट टायर पर आपको हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक मिलेगी और रेयर में ड्रम ब्रेक्स मिलेगी।
इसी के साथ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको राजस्थान रॉयल की टैगलाइन हल्ला बोल देखने को मिलेगी। उसी के नीचे यहाँ पे कॉम्यूटा की ब्रांडिंग दी गई है जो कि स्टिकर ब्रांडिंग यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इस तरह का टेल लैंप दिया गया है, उसी के साथ यहाँ पर इंडिकेटर्स और यहाँ पर रिफ्लेक्टर और यहाँ पर लाइसेंस पैनल दिया गया है। लाइसेंस पैनल के दोनों तरफ यहाँ पर इस तरह के रिफ्लेक्टर सर्कुलर शेप में रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं। ये स्कूटर अगर आप देखेंगे तो पूरा ही पिंक और ब्लू कलर में है, जो कि राजस्थान रॉयल का कलर भी है और ये एक डेडिकेटेड स्कूटर है राजस्थान रॉयल को। और ये स्कूटर बहुत ही लिमिटेड है, तो ज़्यादा आपको ये कलर दोबारा देखने को नहीं मिलने वाला है और ये स्कूटर सिर्फ आपको इस आईपीएल सीज़न के दौरान ही देखने को मिलने वाला है।
कम्यूटा इलेक्ट्रिक स्कूटर में आप बूट स्पेस देखेंगे तो इसमें बूट स्पेस बहुत ही कम है। आप इसमें हल्की फुल्की अपनी फोल्डर्स, फाइल्स और छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। और यहाँ पर बैटरी दी गई है जो कि रिमूवेबल बैटरी इसमें दी गई है।
इस स्कूटर में 60 वोल्ट 27.5 Ah की NMC lithium ion battery लगाई गई है जो कि रिमूवेबल है और इसे फुल चार्ज करने में आपको 4 घंटे लगेंगे। और कंपनी दावा करती है कि सिंगल चार्ज में ये स्कूटर आपको 100 किलोमीटर की रेंज दे सकता है, लेकिन कंपनी की साइट में ये अर्बन रेंज 80 किलोमीटर मेंशन की गई है, तो रेंज को लेकर भी यहाँ पर कुछ कन्फ्यूजन नज़र आती है। इसी के साथ इस स्कूटर में अभी फेम टू सब्सिडी भी नहीं है और इसका प्राइस है 1,30,000 रुपीज़ और ये स्कूटर 9 कलर्स में अवेलेबल है।
तो दर्शकों, ये है वन मोटो का लिमिटेड एडिशन जो कि राजस्थान रॉयल को डेडिकेटेड है, क्योंकि वन मोटो एक ऑफिशियल पार्टनर भी है राजस्थान रॉयल का। जैसे कि आप यहाँ पर इनके हेलमेट्स और कैप्स में देख सकते हैं कि यहाँ पर वन मोटो का लोगो भी दिया गया है और ये स्कूटर यहाँ पे आईपीएल के सीज़न के दौरान रहने वाला है। तो इसी के साथ दोस्तों, अगर आप ये स्कूटर ख़रीदना चाहते हैं तो ये स्कूटर इसके अलावा 9 और कलर्स में अवेलेबल है। और वन मोटो एक यूके बेस्ड ब्रांड है, तो इस वक्त ये सिर्फ हैदराबाद के शेखपेट में आकर ख़रीद सकते हैं। ये स्कूटर ऐसे 9 कलर्स में अवेलेबल है। इस स्कूटर से जुड़े मैंने कई सवाल इनके सेल्स मैनेजर से भी किए हैं और रिगार्डिंग डीलरशिप और यहाँ इसकी सर्विसेज को लेकर और इसकी गारंटी वारंटी को लेकर, तो एक बार आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के एंड पर मिल जाएगा। बाकी आपके स्कूटर के बारे में क्या विचार है हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, ताकि ऐसे ही इलेक्ट्रिक व्हीकल से संबंधित जानकारियाँ हम आप तक लाते रहें। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।